Hello everyone, welcome again, welcome to my YouTube channel UTUG education. Myself Aman. तो देखिए आज की इस वीडियो के अंदर अपने करने वाले हैं Exercise 2 B का क्वेश्चन नंबर 12 टू 19। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं question number 12, write the following numbers in the scientific notation. तो आपको पता होना चाहिए साइंटिफिक नोटेशन क्या होती है। A number is said to be in a scientific notation if it is express as a product of number between 1 to 10। ठीक है, किस फॉर्म में होना चाहिए? Number between 1 to 10। 1 to 10 numbers क्या होते हैं? 1 2 3 4 5 6 and so on, and integral power of the 10। For example अगर मैं इसकी बात करूं, इस नंबर की, अब देखिए इसके लिए जो अपना बेसिक है वो आपका चलेगा क्लास 7 वाला, जो हमने क्लास 7 के अंदर पढ़ा था डेसिमल्स के लिए। तो इसकी अगर बात करें तो देखिए हमें काउंट कितने करने हैं, 1 2 3 4 5। ठीक है, डेसिमल के बाद कितने नंबर हैं? 5 है, तो 2 डिवाइड बाय 10 की पावर 5। ऐसा क्यों होता है? डेसिमल हटाते हैं तो डिवाइड में 10 की उतनी ही पावर आ जाती है जितने डेसिमल के बाद नंबर होते हैं। अब यहां पर देखिए क्या 2 नंबर बिटवीन 1 टू 10 है? यस, एक प्रॉपर्टी फुलफिल हो गई। उसके बाद इंटीग्रल पावर मतलब मल्टीप्लाई में होना चाहिए। अब ये डिवाइड की टर्म को ऊपर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा? इनवर्स हो जाएगा। इट मीन्स यहाँ पर जो आपका आंसर आने वाला है वो क्या आ जाएगा? 2 इंटू टेन की power minus five. This is your answer. Question 2 की बात करें तो देखिए 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8, 8 है, लेकिन यहाँ पर हमें क्या करना है? देखिए हमें सिर्फ कितना बिटवीन 10 लेना है, तो हमको 5 लेंगे। क्या लेंगे इसको? 5 तक काउंट करेंगे, मतलब 1 2 3 4 5 एंड 6। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? 5.42 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर माइनस सिक्स। ये आपका क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट अगर अपने बात करें थर्ड की, काउंट कहाँ तक करेंगे? फर्स्ट डेसिमल तक, 1 2 3 4 5 6 7 8। ठीक है, 8 आया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा देखिए 9.3 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर माइनस एट। और क्वेश्चन नंबर 4 जो है ये आपका होमवर्क है। अब कमेंट के अंदर ऐसे कमेंट नहीं आने चाहिए कि सर आप सभी क्वेश्चन करवाया करो। अब देखिए बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन होते हैं, वही क्वेश्चन मैं आपको एज अ होमवर्क देता हूं, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप comment box के अंदर लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए question number 13, write the following number in the standard form. अब स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखने के लिए अब देखिए क्या करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 की बात करूं तो 6 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। अब माइनस फाइव का मतलब डिवाइड में, तो सिक्स डिवाइड बाय टेन की पावर माइनस फाइव। अब डिवाइड में जब भी टेन होता है तो डेसिमल कहाँ शिफ्ट होता है, लेफ्ट में शिफ्ट होता है। और कितने नंबर, जितने जीरो होते हैं, मतलब फाइव टाइम्स। तो यहाँ से देखिए काउंट करना स्टार्ट करेंगे सिक्स से, one two three four and five, और यहाँ पर आपका आ जाएगा डेसिमल। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, zero point zero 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 six. ऐसे ही क्वेश्चन सेकंड की बात करें तो यहाँ पर देखिए माइनस फोर है तो डेसिमल मूव कहाँ होगा, लेफ्ट में फोर पॉइंट्स पे। तो फाइव से काउंट करना स्टार्ट करेंगे तो देखिए zero point one two three five three two. Third की बात करें तो देखिए एट टाइम्स, ठीक है, लेफ्ट में एट जो है आपका वो मूव करेगा। तो यहाँ पर देखिए काउंट करना स्टार्ट करते हैं one two three four five six and seven, उसके बाद nine six, this is your answer. और लास्ट क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो यहाँ पर क्या है, माइनस थ्री, तो zero point zero zero two one zero two, this is your answer. ठीक है, साइंटिफिक नोटेशन हमने क्लास सेवन में पढ़ी थी। डेसिमल, मेन खेल डेसिमल का है। अब यहाँ पर देखिए fill the blanks with less than, greater than और इक्वल। अब यहाँ पर सिंपली आपको देखना है टेन की पावर जिसकी लेस होगी, जिसकी लेस होगी वो नंबर आपका क्या होगा, बड़ा होगा। अब ये क्यों होगा, अगर मैं बात करूं इसकी, इसकी बात करूंगा तो ये नंबर क्या आ जाएगा, देखिए zero point zero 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 five times then two three. और अगर मैं बात करूं फाइव की तो यहाँ पर क्या आता है, ये नंबर आएगा आपका zero point zero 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 four six five. तो ये नंबर क्या है वैसे आपका बड़ा है, इसलिए ये ग्रेटर देन आ गया। सिंपली फोर्टीन के अंदर this number is greater. Next देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। इसके अंदर आपको कुछ लोग क्या करेंगे, इसको सोल्व करेंगे, इन्वर्स करेंगे, plus one by six plus one by eight, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसकी पावर क्या है, जीरो। किसी भी नंबर की पावर जब जीरो होती है तो उसका आंसर हमेशा क्या आता है, वन। तो option C is your correct answer. Next देखिए question number sixteen, x is equal to five की पावर फाइव बाई एट की power minus two into twelve by fifteen की पावर माइनस टू। जब भी पावर सेम होती है हम उसको क्या करते हैं, सेम ब्रैकेट में ले सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, x is equal to five by eight multiply by twelve by fifteen की पावर माइनस टू। इसे कट करते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, और फाइनली आपके पास बचा क्या, वन बाय टू की पावर माइनस टू। अब वन बाई टू की पावर माइनस टू, इसको हम क्या ले सकते हैं, टू की पावर टू, इन्वर्स कर दिया हमने, और टू की पावर टू होती है यहाँ पर आपके पास फोर। अब आपको क्या बनाना है, find the value of x की पावर माइनस थ्री। तो x to the power minus three, it means four की पावर माइनस थ्री, क्योंकि x की वैल्यू हमारे पास क्या आई है, फोर आई है। तो यहाँ पर इन्वर्स का मतलब वन बाई फोर की पावर थ्री, और फोर की पावर थ्री क्या होती है, सिक्सटी फोर। तो यहाँ पर आपका जो आंसर है option D, option D is your correct answer. Next देखिए students question number seventeen, solve the x, आपको x बताना है, ठीक है। तो इज इक्वल टू 81 की power minus two divide by seven hundred twenty one, sorry seven hundred twenty nine की power one minus x is equal to nine to the power two x. अब यहाँ से देखिए सबको नाइन की फॉर्म में लिख लेते हैं। अब नाइन की स्क्वायर क्या होती है, एटी वन, इट मीन्स नाइन की पावर टू की minus two divide by seven hundred twenty nine क्या होता है, देखिए सोल्व करेंगे जब हम, वैसे तो हमें याद होना चाहिए क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं। नाइन एट जा सेवेंटी टू, नाइन वन जा एटी वन, नाइन से अगेन किया नाइन, तो यहाँ पर इसका जो फैक्टराइजेशन हुआ क्या, nine into nine into nine, it means nine की पावर थ्री। तो नाइन की पावर थ्री की पावर माइनस वन एक्स। अब यहाँ पर हम क्या करते थे, multiply two into two four, nine की power minus four, three into one three, nine की power three minus three x, okay, is equal to nine की पावर टू एक्स। अब यहाँ से देखिए डिवाइड वाला ऊपर जाएगा मल्टीप्लाई में, तो ये क्या हो जाएगी, पावर माइनस होगी, तो नाइन की power four minus three minus three x is equal to nine की पावर टू एक्स। अब यहाँ से देखिए अगर अपने बात करें नाइन की power minus four minus three, देखिए यहाँ पर भी थ्री आएगा ना, ये थोड़ा सा मिस हो गया, plus three x is equal to nine की पावर टू एक्स। अब यहाँ से देखिए जब भी पहले तो इसको सोल्व करते हैं, minus four and minus three minus का seven plus three x is equal to nine की पावर टू एक्स। जब भी बेस सेम होते हैं और इक्वल टू का साइन होता है तो पावर को भी हम क्या कर लेते हैं, इक्वल लिख लेते हैं, मतलब minus seven plus three x is equal to two x. अब यहाँ से देखिए प्लस का थ्री उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का, तो seven is equal to two x minus three x, three minus का टू प्लस का, फाइनली आपका जो आंसर आएगा वो भी क्या आएगा, माइनस का आएगा। It means minus seven is equal to minus x, minus से माइनस कैंसिल हो गया और एक्स की वैल्यू जो आपके पास क्या आ गई, सेवन। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आपके क्या है, ऑप्शन सी।
देखिए समझने की जरूरत है हमको, यहाँ पर इक्वल टू के उस तरफ जो था वो 9 की पावर में दिख रहा था, तो हमने 81 को भी 9 की पावर में कन्वर्ट कर लिया, 729 को भी 9 की पावर में कन्वर्ट कर लिया। जब भी डिवाइड में होते हैं तो हम माइनस करते हैं, माइनस किया, यहाँ से मल्टीप्लाई करने पर आपका ये सोल्व किया, और सोल्व करने के बाद जब भी इक्वल टू के अंदर बेस सेम होता है तो पावर्स भी इक्वल हो जाती हैं, पावर्स को इक्वल रख के हमने एक एक्स की वैल्यू फाइंड कर ली। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखिए thickness of a soap bubble is, this is आपको साइंटिफिक नोटेशन में बताना है। ठीक है, काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 एंड 6, तो 4 into ten to the power minus six metre. C is your correct answer. Okay, अब जैसे 6 है, हटाएंगे तो डिवाइड में 10 की पावर 6 जाएगी, ऊपर आएगी तो ये माइनस हो जाएगी। ठीक है, this is your answer, option C. देखिए स्टूडेंट्स लास्ट क्वेश्चन है, आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर क्या है, six into ten to the power minus two. अब ten to the power minus two जब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर हम लिखेंगे तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, 0.06, ठीक है, और फोर की four point nine into ten to the power minus four. अब माइनस फोर है तो हमारा जो डेसिमल है वो मूव कहाँ करेगा, 3 प्लेसेस, तो यहाँ पर सॉरी 4 प्लेसेस, तो zero point zero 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 four nine. अब इनका करना है एडिशन। एडिशन कैसे करते हैं, डेसिमल के नीचे डेसिमल प्लेस करते हैं और इसे हम लिख देते हैं। जब नंबर कंप्लीट नहीं होते इसके आगे हम क्या लगा देते हैं, 0। तो फाइनली आपका आंसर क्या आएगा, 490। This is the addition. अब क्या ऐसा कोई क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहा है? ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा। तो हम इसको अगर अपने कन्वर्ट करें, अगर ऑप्शंस चेक करें तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन जो इसके सिमिलर लग रहा है। कैसे, हम इसको जब साइंटिफिक नोटेशन में चेंज करते हैं तो क्या करते हैं, 6.049। अब 10 टू दी पावर 2 आएगी या 1 आएगी, क्यों, 1 एंड 2, 2 आएगी तो 10 की पावर माइनस टू, ठीक है, माइनस टू क्यों आएगी, डिवाइड में जाएगा, डिवाइड से ऊपर आएगा तो ये माइनस हो जाएगा। So option C is your correct answer. तो इसी के साथ स्टूडेंट्स आपका जो एक्सरसाइज 2B का क्वेश्चन 19 तक कंप्लीट हो चुका है। अब इसकी जो फाइनल वीडियो आनी है, फाइनल वीडियो आनी है एक्सरसाइज 2B की, जिसके अंदर अपने क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 20 करेंगे। तो स्टूडेंट्स वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी हेल्प मिले, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है, चैनल सब्सक्राइब करेंगे इसे हमें भी हेल्प मिलती है और आपको भी हेल्प मिलेगी। तो इसी के साथ आज की वीडियो ख़त्म करते हैं। Thank you very much, have a nice day.